गुड मॉर्निंग आप जानते हैं कि हमने जो है ज्रॉफ प्लानेड और मून को है लास्ट प्रीडियो में कवर कर दे हैं आज हम एस्ट्रोइड और कॉमेट के बारे में पढ़ेंगे ठीक है उसके बार फिर हम एक और दुबारा से एक बार समरी जो है एक तरह की इस हाज हमें revised हो जाए. ठीक है? Okay, so let's start! Asteosids are rocky, airless world that orbit Earthians, they are too small to be called planets, 10,000 of these minor planets are gathered in a main asteroid belt between the orbit of Mars and Jupiter. Asteroids that pass close to the Earth are called near व्यक्ति रख सकते कि मतलब नहीं है शुस्क्ति टिक है यह संन की और बिट करते हैं यह भी झार्विट करते हैं बट क्या प्रब्लम है कि यह बहुत ही जादा चोटे इतने चोटे कि अपलानेट नहीं कह सकते हैं तो आप देख रहे एकर शौन का इंग डा जा सकते हैं ऐसे ही बहुत सारे जो एस्ट्रॉइट हैं वो गैदर हो गए हैं ठीक है और उन्होंने एक एस्ट्रॉइट बेल्ट बना दी जैसे कि इस तरीके से बहुत सारे एस्ट्रॉइट जो है ऐसे ऐसे करके एक बेल्ट जैसी उन्होंने बना दी गैदर हो गए एक जगे पर वो कौन सी जगे है मार्स और जुपिटर जो प्लानेट है उनके बीच में उन्होंने ऐसी बड़ी सी बेल्ट बना के रखी ठीक है अगर यह एस्टरोइट अर्थ के पास आ जाते हैं गैसे और ज्रफेगा उन्हुट भी यहीं ऊज्गे सबस्ता गार्स आर जानी अजमागा यहीं दूभी टाया है वी क्या इसलो ग Спया है विज्यान फोने प्लव concerned यहीं वहाँ आप एस्वार्गव फर्वशन गैसंच से बहुत थंडे विचे का खेऊसे और रोक से बना होते हैं जब और मेट करते इसा हमें लगता है कि यह इसा हमें लगता है कि आपको समझ में आगया होगा सॉरी तो अब हमें एक काम करते हैं हम एक वार इस chapter को फिर से revise कर लेते हैं ठीके ठीके तो हमारा इनने solar system chapter था solar system में हमने क्या क्या पढ़ा हमने पढ़ा कि हमारा जो solar system है वो अकेला कुछ नहीं है सबसे बड़ा हमारा universe होता है ठीक है हमने यही पढ़ा था यूनिवर्स के अंदर क्या आती है गैलेक्सी जाती है यही पढ़ा था न हमने गैलेक्सी के अंदर हमारा सोलर सिस्टम है बहुत सारे सोलर सिस्टम है करती है हमारा नहीं है लेकिन हम इसी सोलर सिस्टम में रहते हैं अपने सोलर सिस्टम की फरद कि जो Sun है उसके पास gravitational force है जिसके करण जो सारे planets है और जो भी objects है वो उसके around orbit करते रहते हैं तिक है gravitational force कहो या एक है दो कि एक power है ठीक है क्योंकि हमारा जो Sun है वो बहुत powerful है पिर हमने Sun के बारे में बढ़ा था कि Sun क्या है हमने का Sun तो एक star है ठीक है क्योंकि वो हमारे बहुत करीव है इसलिए यह इतना बड़ा देखता है अगर Sun हमसे दूर होता तो वो भी हमेंinta ऐसिल concise इतना बड़ा दिकत है और हमने लाइध लिए इतनी जादा लाइध देता है फिर हमने देखा कि जो star है यह हमारा Sun है कि से बनाःए यह gases से बनाःए हमारा जो अर्थ है वो अर्थ से कितना जादा बड़ा सन है कि उसमें मिलियन जॉफ ठीक है बहुत सारे अर्थ जो है समा जाएं फिर हमने प्लैनेट के बारे में पढ़ा था प्लैनेट के नेम पढ़े थे मरकरी वीनस अर्थ मार्स चुपिटर सार्पन यूरैनस और मतलब कि अगर हम यहां पर कुछ भेज venues लांड कर सकता है लेकिन अगर हम इन चार पर भिजे लोड़ास के भी तो यह गय्सेर से बनाएं घैसेर में बताओ कहां पर लैंड करेका हमारा हम जाकर घैस E означते रहएं खही बेट नहीं इसको चलो मैं फिर से कर देती हूं इनको हम कहते हैं इनर प्लानेट ठीक है और बाकियों को क्या का हमने आउटर हो गए ऑविसली ठीक है इनको टेरिस्चल प्लानेट भी कहते हैं फिर यह यूरैनस और नेप्चिन को हमने कहा क्या आइस जाइन्ट है क्योंकि यह बहुत दू के अराउंड रिवाल्व तो करते हैं लेकिन वह एक फिक्स और्बिट में नहीं करते हैं वह अपनी ओर्बिट जो होती है वह छोड़ दिनते हैं इनी प्लानेट को हम रहते हैं प्लूटो एक बहुत ही जादा पॉपलर फिर मून के बारे में मून तो एक नाचुरल सैटलाइ नाचुरल सैटलाइट मतला यह अर्थ के अराउंड घूमती रहती है और एक चक्रिये 27 डेज में पूरी करती ठीक है और अभी अभी हमने पढ़ा था एस्ट्रोइट और कॉमेट तो चलिए हम ने की चाप्टर पूरा रिवाइस कर लिए नेक्स्ट वीडियो में हम क्या कर